Namaskar doston, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं टेक्नोलॉजी हब। दोस्तों, अगर आपको इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत है और आप कोई ऐसी instant personal loan app search कर रहे हो जो कि बिल्कुल रियल हो और सेफ हो, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक नहीं पांच ऐसी genuine instant personal loan app के बारे में बताने जा रहा हूं, जहां से आप जो है इंस्टेंट जो है आपको अप्रूवल मिल जाता है और पैसा जो है सीधा बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। पांच genuine instant personal loan app के बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। बट उससे पहले इन पांचों ऐप के बारे में बताऊं, दो तीन बातें आप सभी से कहना चाहूंगा कि भाई इमरजेंसी का मतलब है इमरजेंसी। अगर इमरजेंसी है, कहीं से भी पैसों का बंदोबस्त नहीं हो रहा, आपको पैसों की ज़रूरत है, तभी आप जो है लोन लीजिएगा, क्योंकि लोन आपको मिल जाएगा, पैसे बैंक अकाउंट में आ जाएंगे, बट जो है आपको बाद में हर महीने ईएमआई आपको भरनी रहेगी इंटरेस्ट के साथ। तो लोन जब भी ले इमरजेंसी में ही लेना। इमरजेंसी का मतलब है इमरजेंसी। शौकबाजी के चक्कर में, हवाबाजी के चक्कर में, पर्सनल खर्चों के चक्कर में, घूमने के चक्कर में कभी भी लोन मत लेना, क्योंकि आपने ऐड भी देखी होगी कि अगर आपको घूमने जाना है या फिर आपको जो है कुछ और जो है शॉपिंग करनी है, उसके लिए पैसे नहीं है, तो आप जो है लोन लेकर जो है आप कर सकते हो। तो इस तरह के खर्चों के लिए कभी भी लोन मत लीजिएगा, ये मेरी एडवाइज है। अदरवाइज इंटरेस्ट के साथ आपको पे करना पड़ता है ईएमआई, और अगर नहीं भरेंगे तो ज़्यादा इंटरेस्ट लगेगा और इसके साथ साथ आपका सिबिल स्कोर खराब भी हो जाएगा। और आगे चलकर जब आपको रियल में जो है ज़रूरत पड़ेगी, पैसों की लोन लेने की ज़रूरत पड़ेगी, तो कभी भी लोन आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका सिबिल स्कोर खराब हो गया है इसी वजह से। ठीक है, तो लोन जब भी ले सोच समझ के लीजिएगा और खुद का रिसर्च भी कीजिए, चार पांच प्लेटफॉर्म को जरूर, जरूर कंपेयर कीजिए, तभी आप लोन लीजिए। जहां से कम इंटरेस्ट पर आपको लोन मिलता है उसी ऐप से लोन लीजिए, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में पांच ऐसी loan app के बारे में बता रहा हूं जिससे कि आप जो कंपेयर कर सकते हो कि कौन सी ऐप से लोन लूंगा तो कितना मेरे को इंटरेस्ट देना रहेगा। कंप्लीट जानकारी मिलेगी, कितना लोन ले सकते हो, कितनी ईएमआई बनेगी, कितना इंटरेस्ट एपीआर रहेगा, ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो बनाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब आपको वन बाय वन पांचों loan app के बारे में बता देता हूं। तो यहां पर आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। पहली जो loan app है ये आती है इंडसइंड जो बैंक है उसकी तरफ से। इंडसइंड बैंक की ये ऐप है इंडी सेविंग personal loan app. इस ऐप की रेटिंग की बात करें तो वन मिलियन प्लस इसके डाउनलोड हैं और रेटिंग 4.3 की रेटिंग है। इस ऐप के माध्यम से आप जो है लोन ले सकते हो, इंस्टेंट आपको जो है लोन मिल जाता है। यहाँ पर इस ऐप के माध्यम से आप मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक का जो है आप लोन ले सकते हो। और यहाँ पर जो इंटरेस्ट की जो रेंज रहेगी 11.99% से लेकर 28% तक रहेगी। अब यहाँ पर एक कैलकुलेशन के हिसाब से भी समझते हैं कि अगर आप दस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो तीन महीने के लिए आपको लोन मिलेगा। इंटरेस्ट रेट जो लगेगा तेरह परसेंट पर एनुअल के हिसाब से, प्रोसेसिंग फीस दो सौ रुपये, टोटल इंटरेस्ट दो सौ अट्ठाईस रुपये, ईएमआई बनेगी महीने की तीन हज़ार चार सौ छह रुपये, एपीआर रहेगा सत्ताईस दशमलव उनहत्तर परसेंट। दस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो आपको वापस रीपेमेंट करनी पड़ेगी दस हज़ार दो सौ अट्ठाईस। तो इस ऐप के माध्यम से आप जो है लोन ले सकते हो। काफ़ी कम यहाँ पर जो है एपीआर ये चार्ज कर रहे हैं और इंटरेस्ट भी काफ़ी कम यहाँ पर लग रहा है।
इस ऐप के माध्यम से आप जो है पाँच लाख रुपए तक का इंस्टेंट लोन आप ले सकते हो। पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। और यहाँ पर मन में कुछ डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो इन्होंने अपना जो कस्टमर केयर नंबर भी दे रखा है, इस पर बात कर कर आप पूछ सकते हो। और ईमेल आईडी भी दे रखी है, इस पर जो है मेल ड्रॉप करके और ज़्यादा जानकारी ले सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी ऐप है, इंडसइंड बैंक की ऐप है, इंडी सेविंग personal loan app. इस ऐप के माध्यम से पाँच लाख रुपए तक का जो है आप लोन ले सकते हो। अब बात करते हैं दूसरी loan app के बारे में। दूसरी जो loan app है, इस ऐप का नाम है Bajaj Finserv UPI loan FD mutual fund. इस ऐप के माध्यम से लोन के साथ साथ आप जो है एफडी भी करवा सकते हो, म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हो और यूपीआई का भी ऑप्शन अवेलेबल है। बजाज फाइनेंस लिमिटेड जो कंपनी है उसकी ये ऐप है। रेटिंग की बात करें तो 4.7 की रेटिंग है। डाउनलोड की बात करें तो 50 मिलियन प्लस जो है डाउनलोड है इस ऐप के। इस ऐप के माध्यम से आपको 40 लाख रुपए तक का आपको जो है लोन मिल जाएगा। सीधा जो है बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट होता है। आप बीस हजार रुपए से लेकर 40 लाख रुपए तक का आप जो है लोन ले सकते हो इस ऐप के माध्यम से। रीपेमेंट टर्नओवर रहेगा 12 महीने से लेकर 96 मंथ के लिए आपको लोन मिलेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करें तो जो एपीआर रहेगा 11% से लेकर 34% का एपीआर रहेगा। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर अप टू 3.93% रहेगा, जो रहेगा आपकी जो अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट होगी उसका इंक्लूडिंग टैक्स। अब यहाँ पर बात करते हैं एक एग्जाम्पल से, तो अगर आप एक लाख रुपए का लोन लेते हैं तो दो परसेंट पर मंथ के हिसाब से जो है आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा 12 महीने का, तो टोटल इंटरेस्ट हो गया 24%। प्रोसेसिंग फीस तीन हजार नौ सौ तीस रुपए, दूसरे चार्जेज सौ रुपए यहाँ पर बता रखा है। इंटरेस्ट आपको टोटल देना पड़ेगा तेरह हजार चार सौ बहत्तर रुपए और वापस आपको जो है रीपेमेंट करनी पड़ेगी एक लाख सत्रह हजार पाँच सौ बयालीस रुपए। तो इस ऐप के माध्यम से भी जा सकते हो। ये बजाज फाइनेंस जो लिमिटेड कंपनी है उसकी ऐप है बजाज फिनसर्व। इसके साथ साथ यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है बिल पेमेंट इस ऐप पर ऑनलाइन रिचार्ज का भी ऑप्शन मिल जाता है, भीम यूपीआई ऐप का भी ऑप्शन मिल जाता है, क्रेडिट कार्ड भी आप जो अप्लाई कर सकते हो, इनका क्रेडिट कार्ड भी आता है और आपने ऐड भी देखी होगी। इसके साथ साथ फिक्स डिपॉजिट भी आप कर सकते हो इस ऐप के माध्यम से, और म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करना है और इंश्योरेंस लेना है तो वो भी आप ले सकते हो। यानी कि ऐप एक है, काम अनेक है। और बाकी जो है आपको आप जानते होंगे इसके बारे में, बजाज फिनसर्व के बारे में, तो, तो इस ऐप के माध्यम से भी आप लोन ले सकते हो बीस हज़ार रुपये से लेकर चालीस लाख रुपए तक का। इन दोनों ऐप का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जो अप्लाई कर सकते हो। बाकी दोनों ऐप गूगल का जो प्ले स्टोर है उस पर भी अवेलेबल है और एप्पल का जो ऐप स्टोर है उस पर भी अवेलेबल है। अब बात करते हैं तीसरी loan app के बारे में। तीसरी जो loan app है इस ऐप का नाम है Payrupeek instant personal loan app. इस ऐप के डाउनलोड की बात करें तो 5 मिलियन प्लस डाउनलोड है और रेटिंग की बात करें तो 4.3 की रेटिंग है। इस ऐप से ज़्यादा तो नहीं, आप जो है एक हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये तक का आपको लोन मिल जाएगा। तो इतनी अमाउंट का अगर आपको लोन लेना है तो इस ऐप के साथ आप जा सकते हो।
और यहाँ पर बताया है कि जो लोन दिया जाएगा वो जा, दिया जाएगा श्याम इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड की तरफ से, जो कि एनबीएफसी है, आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी है, इनकी तरफ से लोन दिया, दिया जाएगा। और आप बीस हज़ार रुपये तक का जो है फास्ट इजी एंड सेफ आप जो लोन ले सकते हो। यहाँ पर लोन का जो टर्नओवर रहेगा एक हज़ार रुपये से लेकर बीस हज़ार रुपये तक का आप लोन ले सकते हो 91 डेज से लेकर 365 डेज के लिए, यानी कि तीन महीने से लेकर एक साल के लिए आपको लोन मिलेगा। एपीआर 35% पर एनुअल के हिसाब से ये चार्ज करेंगे। प्रोसेसिंग फीस अस्सी रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये, बाकी डिपेंड करता है लोन के टर्नओवर पर और अमाउंट पर। 18% जीएसटी जो आपको देनी रहेगी। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि अगर आप छः हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो आपको 25% पर एनुअल के हिसाब से इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा। 120 दिन के लिए आपको जो है लोन मिलेगा, यानी कि चार महीने के लिए आपको लोन मिलेगा। अब यहाँ पर एक कैलकुलेशन भी दे रखा है, इसके थ्रू आप समझते हैं। तो प्रोसेसिंग फीस रहेगी सौ रुपये, जीएसटी एक सौ अस्सी रुपये और टोटल रीपेमेंट आपको करनी पड़ेगी 120 दिन में, 120 दिन के बाद छः हज़ार छः सौ ग्यारह रुपये। और एपीआर रहेगा यहाँ पर बता रखा है thirty point nine seven percent का एपीआर ये जो है चार्ज करेंगे। तो इस ऐप के माध्यम से भी आप जो लोन ले सकते हो। और यहाँ पर जो है सेफ एंड सिक्योर की बात करें तो यहाँ पर जो है सौ परसेंट सेफ है और ये जो ऐप है एनबीएफसी के साथ जुड़ी हुई है और 15 मिनट में जो है पैसा बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। अब एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपकी जो एज है वो 18 साल से ज़्यादा की होनी चाहिए और भारत के नागरिक होने चाहिए और एक मंथली इनकम आपकी पच्चीस हज़ार रुपये महीने की इनकम अगर आ रही है तो आपको लोन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बता रखा है annual household income is above R S तीन लाख रुपए। तो तीन लाख रुपए एक साल की इनकम मांग रखी है तो महीने की पच्चीस हज़ार रुपये हो गई। तो इस ऐप के माध्यम से आप लोन ले सकते हो। और मन में कुछ डाउट है तो कुछ क्वेरी है लोन से रिलेटेड तो यहाँ पर इन्होंने अपने कस्टमर केयर का जो है नंबर भी दे रखा है और ईमेल आईडी भी दे रखी है। इस पर मेल ड्रॉप करके कॉल करके और ज़्यादा जानकारी ले सकते हो। बाकी इनका जो एड्रेस है ऑफिस का वो आसाम में है। तो ये है पे रुपी instant personal loan app. इस ऐप के माध्यम से आप जो है बीस हज़ार रुपये तक का मैक्सिमम आप लोन ले सकते हो। आरबीआई रजिस्टर्ड जो एनबीएफसी है श्याम इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड, उनके साथ ये जुड़ी हुई है, उनकी तरफ से जो लोन दिया जाएगा। अब बात करते हैं नंबर फोर loan app के बारे में। नंबर फोर पर जो loan app है ये जो है खुद एनबीएफसी है, आरबीआई की तरफ से इनको एनबीएफसी का लाइसेंस मिला हुआ है। इस ऐप का नाम है नावी। नावी ऐप भी काफ़ी अच्छी ऐप है, इससे मैंने भी अप्लाई किया था और मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी कि मेरे को कितना लोन मिला। काफ़ी अच्छी ऐप है। और यहाँ पर डाउनलोड की बात करें तो 50 मिलियन प्लस डाउनलोड है। रेटिंग की बात करें तो 4.4 की रेटिंग है। तो इस ऐप के माध्यम से भी आप जो लोन ले सकते हो। नावी जो ऐप है ये लोन के अलावा हेल्थ हेल्थ इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करती है, कैश लोन भी आप ले सकते हो, Personal loan भी आप ले सकते हो। इसके साथ साथ आप जो म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, डिजिटल गोल्ड भी बाय कर सकते हो नावी ऐप के माध्यम से। और अब तो नावी ऐप पर जो है यूपीआई का भी ऑप्शन आ गया है। अब यहाँ पर बात कर रहे हैं हम ओनली कैश लोन की। तो नावी ऐप पर आप जो है 20 लाख रुपए तक का जो है लोन आप ले सकते हो। लोन अमाउंट अप टू 20 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो। इंटरेस्ट रेट 9.9% से लेकर 45% पर एनुअल के हिसाब से ये चार्ज करते हैं। लोन का टर्नओवर रहेगा तीन महीने से लेकर 60 महीने और 100% डिजिटल प्रोसेस है। इंस्टेंट पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। मिनिमम हाउस होल्ड इनकम पच्चीस हज़ार रुपये आपकी इनकम है महीने की, यानी कि साल का जो है तीन लाख रुपए ये मांग रहे हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये हो गए महीने के, तो इतनी इनकम है आपकी तो आपको लोन मिल जाएगा। किसी भी तरीके का कोई भी जो है सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं करना। अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि मान लीजिए आप पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो बारह महीने के लिए यानी कि एक साल के लिए आपको लोन मिलेगा। इंटरेस्ट रेट बाईस परसेंट और ई एम आई बनेगी चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये की, बारह ई एम आई बनेगी। और यहाँ पर जो है प्रिंसिपल यहाँ पर अमाउंट बता रखा है छः हज़ार एक सौ साठ रुपये और प्रोसेसिंग फीस चौदह सौ पिचहत्तर रुपये इंक्लूडिंग जीएसटी। अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में आएगा अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये अगर पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो, और वापस आपको पे करना पड़ेगा छप्पन हज़ार एक सौ साठ रुपये और टोटल जो इनका लोन का जो कॉस्ट आएगा वो आएगा सात हज़ार छः सौ पैंतीस रुपये। और यहाँ पर इसके अलावा होम लोन भी आपको मिल जाता है पाँच करोड़ से ज़्यादा का तक का, आप पाँच करोड़ तक का होम लोन भी ले सकते हो। इंटरेस्ट जो स्टार्ट होता है eight point seven four percent पर एनुअल के हिसाब से स्टार्ट होता है और लोन का टर्नओवर रहेगा तीस साल का, जीरो प्रोसेसिंग फीस है, सौ परसेंट जो पेपरलेस एप्लीकेशन प्रोसेस है। बट जो होम लोन है चुनिंदा सिटी में ये देते हैं, जैसे कि यहाँ पर बता रखा है आप जब मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद, चेन्नई, दिल्ली, एनसीआर, पुणे में रहते हो तो इन सिटी के लिए होम लोन अवेलेबल है। तो आप जो नावी ऐप के माध्यम से भी 20 लाख रुपए तक का जो है आप लोन ले सकते हो, कैश लोन। काफ़ी अच्छी ऐप है, आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अब बात करते हैं लास्ट नंबर फाइव loan app के बारे में। लास्ट और नंबर फाइव पर जो loan app है, इस ऐप का नाम है किस्त इंस्टेंट लाइन ऑफ क्रेडिट। इस ऐप की रेटिंग की बात करें तो 4.0 की रेटिंग है। डाउनलोड की बात करें तो 10 मिलियन प्लस जो डाउनलोड है। इस ऐप से आपको जो है दो लाख रुपए तक का आपको लोन मिल जाएगा। 100% डिजिटल प्रोसेस है, पाँच मिनट में अप्रूवल दे देती है ये ऐप। और यहाँ पर बता रखा है कि RBI registered NBFC loan app in India, तो आप इस ऐप के माध्यम से लोन ले सकते हो। ये आरबीआई रजिस्टर्ड जो एनबीएफसी रहती है उनके साथ जुड़ी हुई है। यहाँ पर बात करते हैं एपीआर की, 18% से लेकर 36% पर एनुअल के हिसाब से जो है ये एपीआर चार्ज करते हैं। और मैक्सिमम लोन आप ले सकते हो दो साल के लिए, 24 मंथ के लिए। आप यहाँ पर आपको जो लोन मिलता है दो लाख रुपए तक का लोन मिलता है, दो साल के लिए आप लोन ले सकते हो। अब मान लीजिए एक लाख रुपए का आप लोन लेते हैं तो बारह महीने के लिए, एक साल के लिए आपको लोन मिलेगा। इंटरेस्ट रेट 30% पर एनुअल के हिसाब से ये चार्ज करेंगे। प्रोसेसिंग फीस इंक्लूडिंग जीएसटी तीन परसेंट। टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा सोलह हजार नौ सौ पिचासी रुपए का। ईएमआई बनेगी आपकी नौ हजार सात सौ सैंतालीस रुपए की, बारह ईएमआई बनेगी। एपीआर 36.86% का एपीआर रहेगा।
एक लाख रुपए का लोन लेते हैं तो नाइन्टी सेवन सत्तानवे हजार रुपये आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया जाएगा और वापस आपको पे करना पड़ेगा एक लाख सोलह हजार नौ सौ पिचासी रुपये। टोटल लोन की जो कॉस्ट आएगी वो आएगी, प्रोसेसिंग फीस होगी उन्नीस सोलह हजार नौ सौ पिचासी रुपये, सॉरी सोलह हजार नौ सौ पिचासी रुपये प्लस तीन हजार रुपये यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस। तो टोटल जो लोन की जो कॉस्ट आएगी वो आएगी उन्नीस हज़ार नौ सौ पिचासी रुपये आपको, उन्नीस हज़ार नौ सौ पिचासी रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। प्रोसेसिंग फीस होगी और इसके साथ साथ इंटरेस्ट हो गया। अब ये जो ऐप है को किन एनबीएफसी के साथ जुड़ी हुई है? एनबीएफसी का मतलब होता है नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, ऐसे बैंक ऐसी कंपनियां जिनको आरबीआई की तरफ से लाइसेंस मिला रहता है, बैंक की तरह ही वो काम करते हैं बट उनको पूरी तरह से बैंक का दर्जा नहीं मिला रहता। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बता रखा है, इन्होंने पूरी लिस्ट दे रखी है जो आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी रहती है, जिनके साथ ये काम करते हैं, जिनके साथ इनकी पार्टनरशिप है, उनका यहाँ पर नाम दे रखा है। तो ये है Kist instant line of credit loan app. और मन में कुछ डाउट है तो नीचे आएंगे तो यहाँ पर कस्टमर केयर का ईमेल आईडी भी मिल जाएगा और फ़ोन नंबर भी मिल जाएगा। इस पर कॉल करके या फिर मेल ड्रॉप करके और ज़्यादा जानकारी आप ले सकते हो। और इनका जो ऑफिस है वो मुंबई में है, कंपनी का जो है ऑफिस का एड्रेस भी यहाँ पर दे रखा है। तो ये है Kist line instant line of credit app. इस ऐप के माध्यम से दो लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो और दो साल के लिए जो है ये ऐप लोन प्रोवाइड करती है। सौ परसेंट डिजिटल प्रोसेस है, सौ परसेंट अप्रूवल मिलेगा आपको इस ऐप के माध्यम से। तो मैंने आपको आज की इस वीडियो में पांच genuine instant personal loan app fast approval के बारे में बता दिया। सारी की सारी या तो खुद एनबीएफसी है या फिर किसी ना किसी एनबीएफसी के साथ जुड़ी हुई है। और जो गूगल प्ले स्टोर की जो पॉलिसी है वो भी यही कहती है कि जो loan app है वो खुद एनबीएफसी होनी चाहिए या फिर किसी ना किसी एनबीएफसी के साथ जुड़ी हुई होनी चाहिए और उनको बताना रहता है कि कौन सी एनबीएफसी के साथ जुड़ी हुई है। ठीक है, तो इनके साथ जा सकते हो, बाकी आपकी मर्जी। मैं आपको फिर यही कहना चाहूँगा कि लोन जब भी ले सोच समझ के लीजिएगा, मेरे कहने पर या फिर किसी और के कहने पर कभी भी लोन मत लीजिएगा। इमरजेंसी आ गई है बिल्कुल तभी आप लोन लीजिए, पर्सनल खर्चों के लिए, घूमने के चक्कर में, शौकबाजी के चक्कर में, हवाबाजी के चक्कर में कभी भी लोन मत लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि पैसा तो आपको मिल जाएगा, बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा, बट आपको फिर पैसा जो है किस्त से आपको चुकाना पड़ेगा इंटरेस्ट के साथ, ब्याज के साथ। तो लोन जब भी ले सोच समझ के लीजिएगा। ठीक है, तो आज की वीडियो ओनली एजुकेशन पर्पज से थी। इन ऐप का हमने रिव्यू किया है, इन ऐप के बारे में मैंने जानकारी दी है। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसी जानकारी आगे भी पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और हमने Telegram पर भी चैनल बना लिया है, अगर आप लेटेस्ट ऑफर पाना चाहते हैं तो Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ।